हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही स्पेशल टॉपिक की जिसका नाम है स्ट्रक्चर ऑफ स्केलेटल मसल्स बच्चों। और अगर आपको एक स्केलेटल मसल की स्टडी करनी है तो आपको रिक्वायर्ड होगा एक मसल का। तो चलिए हम क्या करेंगे, एक मसल को कट करते हैं और जब आप एक मसल को कट करेंगे बच्चों तो यहाँ पे आपको आउटरमोस्ट कवरिंग दिखाई देगी। Outermost covering in case of skeletal muscle is called as epimysium. क्या बोलेंगे बच्चों? एपीमाइजियम बोलेंगे। और जब आपने इस मसल को कट किया आपको अंदर बहुत सारे बंडल्स दिखाई दे रहे हैं और ये जो बंडल्स होते हैं इन्हें बोला जाता है फैसिक्यूलाई बच्चों। क्या बोला जाएगा? फैसिक्यूलाई। हमें स्टडी करना है तो हमने क्या किया, हमने एक फैसिक्यूलस को बाहर निकाल लिया और जब आपने एक फैसिक्यूलस को बाहर निकाला बच्चों तो उसकी आउटरमोस्ट कवरिंग कहलाती है पेरीमाइजियम। क्या कहलाएगी बच्चों? पेरीमाइजियम। कंफ्यूजन हो सकता है क्योंकि peri word generally outermost layer के लिए यूज किया जाता है, लाइक बोन की आउटरमोस्ट कवरिंग पेरियोस्टियम, कार्टिलेज की पेरिकॉन्ड्रियम, हार्ट की पेरिकार्डियम। बट मसल के केस में पेरीमाइजियम जो वर्ड है वो फैसिक्यूलस की कवरिंग के लिए है बच्चों, मसल की नहीं। मसल की आउटरमोस्ट कवरिंग एपीमाइजियम कहलाएगी। चलिए अब इस फैसिक्यूलस को अगर आप देखें तो यहां भी आपको बहुत छोटे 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 रेड डॉट्स दिखाई दे रहे हैं and this are muscle fibres बच्चों। ये क्या है? मसल फाइबर्स है। एक मसल फाइबर की स्टडी करते हैं तो चलिए इनमें से एक मसल फाइबर को बाहर खींचा और जब आप एक मसल फाइबर को बाहर खींचेंगे तो उसकी कवरिंग जो होती है दैट इज एंडोमाइजियम। वो क्या कहलाएगी बच्चों? एंडोमाइजियम। तीन कवरिंग, मसल की कवरिंग एपीमाइजियम, फैसिक्यूलस की कवरिंग पेरीमाइजियम और मसल फाइबर की कवरिंग एंडोमाइजियम। चलिए इस मसल फाइबर की स्टडी को करते और हमने इस मसल फाइबर को लिया और इसे जूम इन किया बच्चों। तो यहाँ पे जब आप मसल फाइबर को जूम इन करके इसकी कवरिंग हटाएंगे तो इंटरनली आपको कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर दिखाई देगा। जैसा अभी आपसे बोला मसल फाइबर की कवरिंग को कहा जाता है बच्चों एंडोमाइजियम। क्या बोलेंगे? एंडोमाइजियम। यहां पे अगर हम बात करेंगे तो इसकी मेम्ब्रेन जो होती है that membrane is called as sarcolemma. उसको क्या बोलोगे? सार्कोलेमा। यहां पे पेरीफेरी पे जो लिक्विड पोर्शन आपको दिखाई देगा that will be called as sarcoplasm. उसको क्या बोलेंगे बच्चों? सार्कोप्लाज्म बोलेंगे। और मसल फाइबर में स्केलेटल मसल की that will be a multi nucleated situation बच्चों। यहां पे मल्टी न्यूक्लिएटेड सिचुएशन होती है और यहां पे आपको ये छोटे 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 न्यूक्लियस दिखाई गए। Nucleus as well as sarcoplasm दोनों पेरीफेरी पे मिलेंगे बच्चों।
फिर अगर हम बात करें तो सार्कोलेमा की फोल्डिंग्स आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का भी डेंस नेटवर्क देखने को मिल रहा है, जिसे बोला जाता है सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम। बच्चों क्या बोलेंगे? Sarcoplasmic reticulum, that is a store house of calcium. Calcium का स्टोर हाउस होता है बच्चों। और फाइनली ये जो सेंटर में आपको red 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 portion दिख रहा है, दैट इज मायोफिब्रिल, उससे बोला जाता है बच्चों myofibril. As you know muscles contractile nature की होती है और मसल में भी जो कॉन्ट्रैक्टाइल स्ट्रक्चर है वो कौन है बच्चों? मायोफिब्रिल है। और अगर ऐसा है तो हमें मायोफिब्रिल की स्टडी करनी है। तो चलिए एक मायोफिब्रिल को बाहर निकालते हैं और इस मायोफिब्रिल को जूमिंग करते हैं बच्चों। तो जब आप मायोफिब्रिल को जूमिंग करेंगे तो यहाँ पे आपको कॉन्ट्रैक्टाइल यूनिट्स देखने को मिलेगी बच्चों। और ये जो कॉन्ट्रैक्टाइल यूनिट्स होती है यही रेस्पॉन्सिबल होती है मसल कॉन्ट्रैक्शंस के लिए। मतलब अब हमें फोकस करना पड़ेगा मायोफिब्रिल के स्ट्रक्चर के ऊपर। और जब हमें फोकस करना है तो चलिए एक प्लेन स्ट्रक्चर हम यहाँ पे पहले ले लेते हैं। अब मायोफिब्रिल जो होता है बच्चों वो बनता है alternate dark and light band से। ये जो डार्क बैंड होता है that is having a thick filament. यहां पे पर्टिकुलर फिलामेंट्स होते हैं जिन्हें बोला जाता है बच्चों थिक फिलामेंट। थिक फिलामेंट और कुछ भी नहीं है, ये मायोसिन प्रोटीन है बच्चों यहाँ पे। फिर अगर आप बात करेंगे तो वो एरिया जहां पे थिक फिलामेंट होगा that will be called as A band बच्चों, उसे क्या बोला जाएगा? ए बैंड बोला जाएगा। तो जहां पे ये नहीं है वो स्ट्रक्चर क्या कहलाएगा? वो स्ट्रक्चर कहलाएगा बच्चों आई बैंड। दैट स्ट्रक्चर, ये जो येलो कलर से हाईलाइट किया है उस स्ट्रक्चर को मैंने बोला है आई बैंड। ध्यान दीजिएगा ए बैंड और आई बैंड एरिया से बच्चों रीजन को बोला गया है। थिक फिलामेंट जो होगा उस रीजन को ए बैंड बोलेंगे और जहां नहीं है उस रीजन को आई बैंड बोलेंगे। दोनों के सेंटर से लाइन पास होती है बच्चों, ए बैंड के सेंटर से भी होगी, आई बैंड के सेंटर से भी होगी। ए बैंड के सेंटर में जो लाइन होती है that will be M line, उसको क्या नाम देंगे? एम लाइन नाम देंगे। और सिमिलरली आई बैंड के सेंटर से जो लाइन पास होगी that will be Z line बच्चों, उसे क्या बोला जाएगा? जेड लाइन बोला जाएगा। अब दो जेड लाइन के बीच के स्ट्रक्चर की अगर मैं बात करूं, मतलब अगर मैं इस डायग्राम को जूम इन करूं तो दो जेड लाइन के बीच का स्ट्रक्चर जो होता है बच्चों that is called as sarcomere. ये sarcomere है बच्चों, और sarcomere कॉन्ट्रैक्टाइल यूनिट है, यानी Skeletal Muscle की स्ट्रक्चरल और functional unit है बच्चों।
अब एक sarcomere को अगर आप देख रहे हैं तो इस sarcomere में आपको कितने ए बैंड दिखाई दे रहे हैं? एक ए बैंड ही दिखाई दे रहा है, दैट इज सेंटर पार्ट। और यहाँ पे अगर आई बैंड की बात करूँ तो कितने हैं? बोले दो है, एक इस साइड में और एक उस साइड में। बट यहाँ पे पूरे हैं या आधे आधे हैं? बोले हाफ हाफ है, हाफ आई बैंड उधर है, हाफ आई बैंड इधर है। मतलब एक sarcomere में one A band plus half I band plus half I band होता है बच्चों। और ध्यान दीजिएगा, हाफ प्लस हाफ वन मत कर दीजिएगा। यहाँ पे Biology चल रही है, मैथ्स नहीं चल रही है। Biology में आधा आई बैंड ये वाला और आधा आई बैंड वो वाला बच्चों बहुत अलग है, ये मिक्स नहीं हो सकते, ध्यान दीजिएगा। तो one sarcomere equals to one A band plus half I band plus half I band. चलिए इसके बाद अगर हम बात करेंगे तो ये जो जेड लाइन होती है ये अटैचमेंट देती है बच्चों थिन फिलामेंट्स को। किसको अटैचमेंट देगी? थिन फिलामेंट्स को। मतलब ये जो मैंने फिलामेंट्स बनाए हैं ये कौन से फिलामेंट है? थिन फिलामेंट्स है बच्चों। वो ये थिन फिलामेंट्स ओवरलैप कर रहे हैं किसको? थिक फिलामेंट को। बट वो रीजन जहाँ पे ये ओवरलैपिंग नहीं है, ये जो सेंटर में मैंने आपको बॉक्स बना के दिखाया कि वो रीजन जहाँ पे ओवरलैपिंग नहीं है, that is called as H zone बच्चों। वो क्या कहलाएगा? एच जोन कहलाएगा। तो हमने क्या देखा? हमने थिक फिलामेंट देखा, उस एरिया को बोला ए बैंड, जहाँ थिक फिलामेंट नहीं है दैट इज आई बैंड. दोनों के सेंटर से लाइन हुई M line and Z line. Z line ने अटैचमेंट दिया थिन फिलामेंट्स को, वो रीजन जो ओवरलैप नहीं है एच जोन, और दो जेड लाइन के बीच का structure sarcomere, one sarcomere equals to one A band plus half I band plus half I band. चलिए अब हम इनमें भी एक एक स्ट्रक्चर को डील करेंगे। मतलब अब हम एक थिन फिलामेंट और एक थिक फिलामेंट को स्टडी करने जा रहे हैं बच्चों। तो यदि आप यहाँ पे थिन फिलामेंट को अगर आप लेते हैं तो थिन फिलामेंट बनाने में हम ऐसा बना देते हैं, बट इन रियलिटी बच्चों कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर है। मतलब एक थिन फिलामेंट फर्दर तीन प्रोटीन से मिलके बना है, एक एक्टिन है, एक ट्रोपोमायोसिन है और एक ट्रोपोनिन है बच्चों। तीन प्रोटीन होंगे, एक्टिन, ट्रोपोमायोसिन, ट्रोपोनिन। एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले एक्टिन की बात करूँगा बच्चों। अगर आप एक्टिन की बात कर रहे हैं तो ये जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है डीएनए लाइक स्ट्रक्चर है, डबल जो एक दूसरे के साथ हेलिकली राउंडेड होते हैं बच्चों। और इनफैक्ट अगर मैं इन हेलिकली राउंडेड को सेपरेट करूँगा तो आपको हर एक चेन दिखाई देगी। ये जो ईच चेन होती है that chain is called F actin बच्चों। उसे क्या बोला गया? एफ एक्टिन, फिलामेंटस एक्टिन बोला गया। इस एफ एक्टिन में भी अगर आप देखें तो ये फर्दर छोटी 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 बॉल से मिलके बना है, और मैं एक बॉल को अगर अलग हटा दूँ तो उसे नाम दूँगा जी एक्टिन बच्चों। क्या नाम दूँगा? जी एक्टिन। तो पूरी चेन को क्या नाम दिया? एफ एक्टिन, और ईच मॉलिक्यूल को क्या नाम दिया? जी एक्टिन।
तो ये जितने जी एक्टिन्स होते हैं ये सब मिलते हैं और ये क्या बना लेते हैं, एक्टिन की डबल चेन बना लेते हैं बच्चों, जो कैसा होता है, बोले एक दूसरे के साथ हेलिकली राउंडेड होता है बच्चों। चलिए इसके बाद अगर हम देखें तो यहां पे स्पेसिफिकली मैंने कुछ पर्पल डॉट्स रखे हैं बच्चों आपके लिए। तो ये जो पर्पल डॉट्स का स्ट्रक्चर है, this are basically active sites बच्चों। ये क्या होती है, एक्टिव साइट्स होती है। अगर थोड़ा सा मैं जूमिंग करूं तो आप देखेंगे तो यहां पे ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है that are the active site. अब एक्टिव साइट्स का कहां पे है, एक्टिन पे बच्चों। एक्टिव साइट्स कहां लोकेटेड है, एक्टिन पे लोकेटेड है। और किसके लिए होती है, मायोसिन के लिए होती है बच्चों। जो एक्टिव साइट्स होती है मायोसिन के लिए होगी। मतलब यहां पे मायोसिन का हेड जो हम आगे बात करेंगे वो आके बाइंड करेगा किससे, एक्टिव साइट से बच्चों। चलिए इसके बाद अगर हम बात करें तो यहां पे सेकंड प्रोटीन की बात होगी, दैट इज व्हाट, ट्रोपोमायोसिन। यहां पे अब हम किसकी बात करेंगे बच्चों, ट्रोपोमायोसिन की बात करेंगे। और ट्रोपोमायोसिन जैसा आपको दिख रहा है कि ब्लू कलर की जो आपको लाइनिंग दिखाई दे रही है जो एक्टिन को कवर कर रही है बच्चों, वही ट्रोपोमायोसिन है। मतलब ये भी डबल चेन है, ये भी डीएनए की तरह है जो एक दूसरे के साथ हेलिकली चलता है बच्चों, और ये एक्टिव साइट्स को कवर करता है। जब आपकी मसल्स रेस्ट में होगी बच्चों, इस एक्टिव साइट को हाइड करके रखा जाएगा। किससे हाइड करना है, मायोसिन के हेड से। तो ये जो मायोसिन के हेड से हाइड करने का काम है, ये दो स्ट्रक्चर्स करेंगे, एक ट्रोपोमायोसिन करेगा और एक इनहिबिटरी साइट करेगी ट्रोपोनिन की, जो अभी आगे हम बात करने जा रहे हैं। तो ट्रोपोमायोसिन का फंक्शन क्या है, बोले रेस्टिंग स्टेट में किसको कवर करना, एक्टिव साइट को कवर करना बच्चों। नेक्स्ट अगर हम प्रोटीन की बात करें दैट आर ट्रोपोनिन्स। हम किसकी बात करेंगे बच्चों, ट्रोपोनिन्स। और ट्रोपोनिन्स को अगर हम बात करते हैं तो यहां तीन सब यूनिट होती है बच्चों, एक होती है इनहिबिटरी साइट, एक होती है ट्रोपोमायोसिन साइट और एक होती है बच्चों कैल्शियम बाइंडिंग साइट। मतलब अगर मैं इन तीनों सब यूनिट्स को शॉर्ट में देखूं तो बनता है आईटीसी। बहुत बड़ी ब्रांड है, बट हमें सिर्फ आईटीसी वर्ड से मतलब है inhibitory site, tropomyosin site, calcium binding site. एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले इनहिबिटरी साइट की अगर मैं बात करूं, इनहिबिटरी साइट यानी इनहिबिट करने वाली, रोकने वाली, छुपाने वाली। और ये किसको इनहिबिट करेगी, किसको छुपाएगी, दैट इज एक्टिव साइट को बच्चों। जब रेस्टिंग में है तो ये जो इनहिबिटरी साइट है ये एक्टिव साइट को कवर करके रखेगी, मास्क करके रखेगी, ताकि एक्टिव साइट ढकी रहे, मायोसिन का हेड इस पे बाइंड ना कर जाए बच्चों। चलिए सेकेंड अगर हम बात करते हैं दैट इज टी साइट। और अगर आप टी साइट की बात करते हैं बच्चों, नाम है ट्रोपोमायोसिन साइट। ट्रोपोनिन को ट्रोपोमायोसिन से जोड़ने वाली जो साइट होती है दैट इज ट्रोपोमायोसिन साइट।
नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे C site, calcium binding site, और कैल्शियम बाइंडिंग साइट नाम से क्लियर है बच्चों, कौन आके बाइंड करेगा? कैल्शियम आके बाइंड करेगा। मसल कॉन्ट्रैक्शन के समय जो कैल्शियम रिलीज होगा सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, वो कहां पे बाइंड करेगा? कैल्शियम बाइंडिंग साइट पे बाइंड करेगा बच्चों। तो ये हमने बात की अबाउट द थिन फिलामेंट। ये हमने किसकी बात की बच्चों? थिन फिलामेंट की बात कर ली। अब हम फर्दर बात करेंगे किसकी? थिक फिलामेंट की। और अगर आप एक थिक फिलामेंट को बाहर निकाल के देखेंगे तो इन रियलिटी स्ट्रक्चर ऐसा नहीं होता, इन रियलिटी कुछ स्ट्रक्चर इस तरह का होता है बच्चों। और इसमें भी अगर आप एक एक मॉलिक्यूल की बात करें तो उसमें दो पार्ट्स होंगे, एक part that is tail part और एक पार्ट होगा बच्चों हेड पार्ट। दो पार्ट होंगे, टेल एंड हेड। अगर आप हेड पार्ट की बात करते हैं तो यहां पे दो साइट्स, एक एक्टिव बाइंडिंग साइट, जैसा आपसे बोला कि एक्टिव साइट एक्टिन पे है, है किसके लिए? मायोसिन के हेड के लिए, मतलब मायोसिन का हेड बाइंड करेगा, किसकी हेल्प से बाइंड करेगा? एक्टिव बाइंडिंग साइट की हेल्प से बाइंड करेगा। बट बाइंडिंग के लिए क्या चाहिए? एनर्जी चाहिए बच्चों। तो सेकंड साइट है दैट इज एटीपी बाइंडिंग साइट, मतलब यहां पे कौन आके बाइंड कर जाएगा? एटीपी आके बाइंड करेगा बच्चों। और जैसे ही एटीपी आके बाइंड करेगा, मायोसिन का हेड इसे तोड़ देता है, किसमें? एडीपी प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट में एनर्जी रिलीज होती है बच्चों। तो ये जो था that is about the structure. इससे जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस की बात कर लेता हूं। पहला क्वेश्चन जो आपके सामने है, the store house of calcium ion in the muscle fibre is first epimysium, second fascicle, third collagen fibre, fourth sarcoplasmic reticulum. Calcium का स्टोर हाउस कौन होता है? Sarcoplasmic reticulum. Very good. Question number two की बात कर लेता हूं बच्चों, क्या कह रहा है? The central part of thick filament not overlapped by the thin filament is called H zone, I zone, M line, A band. क्या जाएगा? Answer will be H zone बच्चों। जो ओवरलैप नहीं है उस रीजन को क्या बोला जाता है? एच जोन बोला जाता है।